अस्सलाम वालेकुम, welcome to true Reacts. उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल फिट फाट ज़बरदस्त और शानदार ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तो आज हम आपके साथ थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक लेके आए हैं। आज का टॉपिक जो है वो ये है कि इसराइल और ईरान की जो आपस में जंग हो रही है, इनके दोस्त कौन है और दुश्मन कौन है। और आज हम आपके साथ मिलकर देखेंगे। ओरिजिनल वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, अगर आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। वीडियो करते हैं स्टार्ट।
नमस्कार दोस्तों, मिडिल ईस्ट का जो क्राइसिस है वो अब काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। इसराइल और ईरान जो है वो अब डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन में आ चुके हैं। तो आज अब इस वीडियो के अंदर में यही डिस्कस करने वाले हैं कि अगर ये पूरा जो वॉर है ये काफ़ी ज़्यादा एस्केलेट होता है तो इसमें मिडिल ईस्ट की जो बाकी कंट्रीज़ हैं वो कंट्रीज़ किसका साथ देंगी, क्या वो इसराइल के साथ जाएंगी या कौन सी कंट्रीज़ ऐसी हैं जो ईरान के साथ जाएंगी और क्यों जाएंगी, उसके पीछे का रीज़न क्या है, उस चीज़, सारी चीज़ों को आज इस वीडियो के अंदर में हम डिटेल में समझने वाले हैं। बिकॉज ये जो पूरा इशू है ये क्योंकि बहुत सदियों पुराना है और इस वजह से जो रिलेशंस डेवलप हुए हैं वो डायनेमिक्स वक्त के साथ चेंज होते रहते हैं। अब अगर आप अभी तक हमने क्या-क्या देखा है उसको आप देखो तो ईरान ने क्या किया, परसों इसराइल के ऊपर में अपने फुल ताकत से अटैक किया। उसने ड्रोन्स और मिसाइल्स का यूज़ करके इसराइल के ऊपर में अटैक किया और ये अटैक जो है वो उसकी जानकारी पहले से इसराइल को भी थी और यूएस को भी थी, क्योंकि ईरान ने साफ कर दिया था कि हम रिवेंज लेंगे। अगर आप क्लियर कॉन्फ्रंटेशन सामने सामने देखो तो ईरान ने क्यों अटैक किया इसराइल के ऊपर, तो द रीज़न वाज क्योंकि इसराइल ने ईरान की एम्बेसी पर अटैक किया था अप्रैल के फर्स्ट वीक में, और इसी एम्बेसी के अटैक में आईआरजीसी यानी कि इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स के छह बड़े कमांडर्स मारे गए थे। और आईआरजीसी क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बड़ी पैरामिलिट्री है इसराइल, अ, ईरान की, तो इसी वजह से ईरान के जो सुप्रीम लीडर थे अयतुल्लाह खुमैनी, उन्होंने क्लियर कर दिया था कि ईद के बाद हम रिवेंज लेंगे, और रिपोर्ट्स भी यही कह रही थी कि ये लोग ईद के बाद रिवेंज लेंगे, और वही ट्वेल्थ अप्रैल के बाद इन्होंने बड़ा अटैक कंडक्ट किया इसराइल के ऊपर। अब जो ये पूरा अटैक हुआ इसमें अगर आप इसराइल की मानो और इसराइल की मिलिट्री की मानो, मतलब इजरायली डिफेंस फोर्सेस की मानो, तो उनके जो स्पोक्स पर्सन है डैनियल हगारी, उन्होंने खुद इस चीज़ को कंफर्म किया है कि हमारे यहाँ पर इसराइल के अंदर में कोई कैजुअलिटी नहीं हुई सीरियस, किसी पर्सन की डेथ नहीं हुई, ना ही कोई बहुत बड़ा डिस्ट्रक्शन हुआ। अब ये बात जब वो खुद क्लियर कर रहे हैं तो अब आप समझना कि इसराइल का जब कोई ग्राउंड ही नहीं बनता अब ईरान के ऊपर में काउंटर अटैक करने का, क्योंकि इसराइल में कोई नुकसान हुआ नहीं, किसी की डेथ हुई नहीं, तो आप बदला किस चीज़ का लोगे। इसराइल ने क्यों हमास के ऊपर वॉर डिक्लेयर किया था? क्योंकि हमास ने चौदह सौ इजरायली सिटीजन्स की हत्या कर दी थी, का मर्डर कर दिया था, इसी वजह से इसराइल ने हमास के ऊपर वॉर डिक्लेयर किया। लेकिन जो ईरान ने अटैक किया, और ईरान ने खुद भी ये चीज़ कंफर्म किया कि हमने तो जो अटैक किया वो स्पेसिफिक पोजीशंस पे किया है और मिलिट्री को, मिलिट्री बेसेस को टारगेट बनाया है, और उन मिलिट्री बेसेस का भी कोई बहुत नुकसान हुआ नहीं है, तो अभी इसराइल का कोई ग्राउंड ही नहीं बन रहा कि वो ईरान के ऊपर अटैक करें या ना करें।
तो अगर इसराइल जो है वो अटैक कर देता है तब तो ये पूरा मामला बहुत एस्केलेट हो जाएगा, बट अगर नहीं करता है तो यहाँ से डी एस्केलेशन शुरू हो सकता है, क्योंकि अगर आप सच में देखो तो इसराइल का ग्राउंड बनता नहीं है और यूएस भी यही चाहता है। देखो मैं बहुत सारे कमेंट्स पढ़ रहा था तो मैं देखता हूँ कि बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि यूएसए के जो जो बाइडेन हैं प्रेसिडेंट, वो ये वॉर करवाना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि इसराइल वॉर में जाए और ईरान के साथ जाए, ईरान ख़त्म हो जाए, उसकी पावर ख़त्म हो जाए। देखो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप यूएस की डायनेमिक समझोगे तो यूएसए के अंदर में अभी हैं इलेक्शंस। यूएसए ऐसा हमेशा चाहता है कि वॉर हो जाए, बट अभी इस वाले वॉर में वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता, क्योंकि उसकी खुद की प्रेसिडेंट की कुर्सी खतरे में है। यूएस के अंदर में इलेक्शंस हो रहे हैं। अभी कल की खबर है, पेंसिल्वेनिया में डोनाल्ड ट्रंप जो है वो कैंपेनिंग कर रहे थे। अब आप सोचना किस तरीके से जो बाइडेन की इमेज है, वहां पर लोग जो हैं वो जो बाइडेन को जेनोसाइड जो बोलते हैं कि इन्होंने इतने लोगों को मरवा दिया। चौदह सौ इजरायली सिटीजन्स की डेथ हुई, उसके बाद कम से कम दो लाख से ज़्यादा पैलेस्टीनियन सिविलियंस, और भी ये नंबर बड़ा हो सकता है, दो लाख पैलेस्टीनियन सिविलियंस की कैजुअलिटी हुई है। कोई घायल है, कितने मर चुके हैं, कोई स्पेसिफिक नंबर नहीं है, कितने एड वर्कर्स की इसमें डेथ हो चुकी है। तो इन सारी चीज़ों को देख करके मतलब यूएस के अंदर में, क्योंकि बड़ी मात्रा प्रो पैलेस्टीनियंस की रहती है, बहुत बड़ी मात्रा मुस्लिम्स की रहती है, क्रिश्चियंस भी हैं, वो किसी ऐसे वॉर में जाना ही नहीं चाहते जो उनका है नहीं, इसीलिए वो लोग जेनोसाइड जो बोल रहे हैं कि इन्होंने मिडिल ईस्ट में के अंदर इतना रायता फैला दिया कि मिडिल ईस्ट में जो सिविलियंस थे जिनकी कोई गलती नहीं थी उनकी डेथ हो गई। और इसी वजह से जो बाइडेन का सर का दर्द बना हुआ है पूरा इशू, इसीलिए वो चाहते हैं कि जल्दी से डी एस्केलेशन हो जाए और जल्दी से ये सारी चीज़ें रुक जाएं। और इसीलिए उन्होंने बेंजामिन नेतन्याहू को कहा कि क्योंकि आपके यहाँ पर कोई नुकसान नहीं हुआ है, हमने कोशिश करके साथ मिलकर के सारे जो मिसाइल्स थे उनको इंटरसेप्ट कर लिया है, ऑलमोस्ट 99% मिसाइल्स और ड्रोन्स को हमने इंटरसेप्ट कर लिया है, तो आप अब कोई काउंटर अटैक नहीं करेंगे। और यूएन ने भी सुबह सुबह इमरजेंसी आज के दिन ही मीटिंग बुलाई यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की, जिसके अंदर यही डिस्कस हो रहा है कि इस पूरे मामले को कैसे सॉर्ट आउट किया जाए। और इसराइल ने भी अपने कंट्री के अंदर में वॉर कैबिनेट बुलाई है, तीन घंटे की मीटिंग हुई है, उसमें अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं आई है कि इसराइल का नेक्स्ट स्टेप क्या होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर डाइसी सिचुएशन है ना, इसराइल क्यों अटैक करेगा ईरान के ऊपर में, क्योंकि उसका कोई ग्राउंड ही नहीं जब बन रहा है। लेकिन वहीं से दूसरी खबर ये आती है कि जो इसराइल को सपोर्ट किया कंट्रीज ने, क्योंकि इसराइल के खुद के स्पोक्स पर्सन डैनियल हगारी ने क्लियर ये चीज़ कर दी थी और टाइम्स ऑफ इसराइल में छपी है ये बात एडिटोरियल में कि इसराइल अकेले इस पूरे अटैक को कभी डिफेंड नहीं कर पाता अगर यूएसए और बाकी एलाइज कंट्रीज खड़ी नहीं होती। बाकी एलाइज कंट्रीज का जैसे ही नाम आता है वैसे ही इसमें नाम जॉर्डन देश का आ जाता है। अगर आप पहले जॉर्डन देश की लोकेशन समझ लो यहाँ से मैप के थ्रू। अब देखो इसराइल ये है और इसराइल का जो पूरा बाउंड्री है वो जॉर्डन देश के साथ लगता है। अब यहाँ पर क्या हुआ कि ईरान ने अटैक किया इसराइल के ऊपर में। तो ईरान ने जब ये अटैक किया इसराइल के ऊपर में तो उसकी जो मिसाइल की ट्रेजेक्ट्री थी वो जॉर्डन के आ, मतलब जो स्पेस है, एयर स्पेस, उसके ऊपर से जा रही थी। तो जॉर्डन की एयरफोर्स ने, उसमें खबर ये आती है कि उन मिसाइल्स को या उन ड्रोन्स को शॉट डाउन कर दिया, इंटरसेप्ट कर दिया इसराइल पहुंचने से पहले ही। और ये जो किया है जॉर्डन ने, इसके बाद कहा जा रहा है कि ये पूरा मामला बढ़ सकता है, क्योंकि ईरान अब जॉर्डन के ऊपर अटैक कर सकता है कि आपने हमारी मिसाइल्स और ड्रोन्स को क्यों इंटरसेप्ट किया बीच में। और ये इस तरीके से पूरी एलाइज जो हैं इस पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर में, वो सब इन्वॉल्व हो जाएंगे इस पूरे मामले के अंदर में। तो अब यही समझने की बात है कि कौन सी कंट्री किस कंट्री का सपोर्ट करेगी अगर कुछ ऐसा होता है तो। वैसे तो शायद ये पूरा मामला डी एस्केलेट हो जाएगा क्योंकि इसराइल का कोई ग्राउंड नहीं बनता अटैक करने का। अब यूएस बैकफुट पे जा चुका है, यूएस भी बिल्कुल सपोर्ट नहीं करेगा इसराइल को इस अगेन काउंटर अटैक करने के लिए जब तक ईरान कुछ और ना करता है। तो अब यहां पर अगर आप समझोगे तो ये पूरा मामला काफ़ी पुराना है। ये पूरा मामला है ऑलमोस्ट 1948 का। अब 1948 में क्या हुआ कि इसराइल ने खुद को इंडिपेंडेंट घोषित किया, और जैसे ही इसराइल ने खुद को इंडिपेंडेंट घोषित किया उसके ठीक एक दिन बाद पांच देशों ने इसराइल के ऊपर वॉर छेड़ दिया। इन पांच देशों में सबसे बड़ा जो उसमें कंट्री था, जो सबसे बड़ा उसमें पार्टिसिपेंट था, वो था इजिप्ट। और इजिप्ट का मिडिल ईस्ट में एक समय पर काफ़ी इज्जत हुआ करती थी, जिस तरीके से आज ईरान की पोजीशन है, जिसको इस्लाम की ताकत की तरह देखा जाता है, जो सऊदी अरेबिया की पोजीशन है, ठीक उस तरीके आप समझ लो इजिप्ट एक टाइम पर वो पोजीशन होल्ड करता था मिडिल ईस्ट के अंदर में। अगर डायनेमिक्स चेंज नहीं हुई होती तो आज भी इजिप्ट वहाँ का बहुत बड़ा प्लेयर होता। तो इजिप्ट मेजर इसमें प्लेयर था, बाकी छोटे छोटे प्लेयर थे। यहाँ पर लेबनान जो था वो भी बहुत मेजर इसमें प्लेयर था, क्योंकि इसकी बाउंड्री इसराइल से लग रही थी, तो इसलिए लेबनान भी जो है वो इसराइल के काफ़ी ज़्यादा खिलाफ था, एंटी ज्यू सेंटिमेंट वहाँ पर अपने पीक पर था। उसके बाद सीरिया इसमें इन्वॉल्व था, उसके बाद इराक था और जॉर्डन था। जॉर्डन नाम ध्यान रखना कि ये पांचों कंट्रीज ने एक टाइम पर इसराइल में 1948 में इसराइल के ऊपर वॉर छेड़ दिया था और इसराइल को रिकॉग्नाइज करने से मना कर दिया था। इसराइल ने ये वॉर लड़ी। ये वॉर क्या फुल फ्लेजेड वॉर नहीं थी, सबने अपनी अपनी आर्मी नहीं भेज पाई थी। मेजर वॉर आप समझ लो लेबनान के थ्रू ही ये लोग लड़ रहे थे। 1948 से लेकर के 1949 तक ये पूरा वॉर चलता है। और इस वॉर में अगर आप देखोगे तो लेबनान का जो सदर्न वाला हिस्सा था, जो ये येलो से शेडेड पोर्शन है, सदर्न का पूरा पार्ट जो कि ये इसराइल से बॉर्डर लग रहा है, और ये सदर्न वाला पूरा पार्ट जो है ये पूरा इसराइल ने कब्जा कर लिया। और फाइनली साल 1949 के अंदर में एक आर्मिस्टिस साइन होती है और इस पूरे एरिए पर अभी तक इजरायली मिलिट्री मौजूद थी। और 1949 से साल 2005 तक यहाँ पर इजरायली मिलिट्री ने इस पूरे एरिया को होल्ड करके रखा हुआ था। बाद में इन्होंने एक अग्रीमेंट करके ये पूरा हिस्सा जो है वो वापस दिया। अदरवाइज इजरायली मिलिट्री इतनी स्ट्रांग थी कि इन्होंने लेबनान का पूरे ये हिस्से पर कब्जा कर लिया था। और उसी के बाद से लेबनान के साथ जो इनके कंडीशंस थे वो काफ़ी ख़राब हो गए और सिचुएशन सही होने का नाम नहीं ली, क्योंकि इस पूरे इशू के बाद बड़ी मात्रा में जो पैलेस्टीनियंस थे वो भाग करके लेबनान में आकर के शरण लेने लगे और रेफ्यूजी कैंप्स में रहने लग गए। और लेबनान की भी गवर्नमेंट को समझ में आ गया था कि इसराइल से हम डायरेक्टली जो है वो नहीं लड़ सकते हैं।
और उसके बाद क्या हुआ कि जब ये जो रिफ्यूजी कैंप्स थे उन सब में क्योंकि पैलेस्टीनियंस बड़ी मात्रा में रहते, तो ये पैलेस्टीनियंस जो हैं वो अपनी जो मांग थी उसको काफ़ी प्रबलता से रखते थे। वो कोशिश करते थे कि इसराइल के खिलाफत कम से कम कोई भी मिडिल ईस्ट की कंट्री में करे, क्योंकि इजिप्ट से काफ़ी उम्मीदें थी लेकिन इजिप्ट उस उम्मीदों पर खरा नहीं उतर पाया। अब जो ये पूरे पैलेस्टीनियंस रेफ्यूजी रहते थे वहाँ पर कैंप्स में, धीरे धीरे इन्होंने अपनी एक पॉलिटिकल विंग बनाई और यहीं से आप देखते हो कि 1965 के अंदर में वहाँ पर फतेह पार्टी जो है वो काफ़ी ज़्यादा पावर में आ जाती है। फतेह पार्टी एक बहुत बड़ा मूवमेंट शुरू करती है जॉर्डन के अंदर में भी और लेबनान के अंदर में भी। यही फतेह पार्टी जो आज पीएलओ के अंदर में भी है और जो वेस्ट बैंक और गाजा स्ट्रिप वाला एरिया है वहाँ पर चुनाव भी लड़ती है। उसी फतेह पार्टी ने 1965 में लेबनान के अंदर एक बहुत बड़ा मूवमेंट शुरू किया और इस मूवमेंट के बाद छुटपुट जो है, आज आप अटैक देखते हो ना बॉर्डर पे, कभी इसराइल ने अटैक किया लेबनान ने, कभी हिजबुल्लाह ने अटैक किया लेबनान में, ये जो छुटपुट अटैक है ये एक्चुअल में 1965 से शुरू हुआ, जहां पर लेबनीज आर्मी जो है वो डायरेक्टली अटैक नहीं कर रही है इसराइल के साथ में, बट ये जो छोटे छोटे मिलिशियाज हैं 1965 में जो फतेह पार्टी सपोर्ट कर रही थी जिन मिलिशियाज को, जो छोटे छोटे लोग जिनको हथियार मिल गए थे, और ये हथियार कहाँ से आ रहे थे इनके पास, ये हथियार आ रहे थे सीरिया से इनके पास। तो उस हथियारों के दम पर, उस फंड्स के दम पर लेबनान में छोटे छोटे मिलिशियाज जो हैं वो इसराइल के साथ लड़ना शुरू हो जाते हैं और ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा एस्केलेट होती हैं फिर से एक बार मिडिल ईस्ट के अंदर में, और फतेह पार्टी के सपोर्ट से लेबनान को ताकत मिलती है। हालांकि लेबनान लेबनीज आर्मी ने शुरू में कोशिश किया था कि फतेह पार्टी को ख़त्म कर दे और जो छोटे छोटे मिलिशियाज हैं इनको भी ख़त्म कर दें, क्योंकि लेबनीज आर्मी को पता था कि नुकसान अल्टीमेटली हमारा है। बट वहाँ पर जो जनसंख्या थी लोगों की लेबनान के अंदर में, क्योंकि वो इतनी मात्रा में पैलेस्टीनियंस पहुँच चुके थे कि लेबनीज आर्मी उनको मार नहीं सकती थी सबको, वो सिविलियंस थे और वो एक तरीके से प्रो पैलेस्टीनियन सपोर्टर्स का एक पूरा जत्था ग्रुप बन गया था जो कि बहुत बड़ा था। दूसरे साइड क्रिश्चियंस थे। क्रिश्चियंस जो हैं वो बिल्कुल भी एंटी वॉर थे, वो बिल्कुल भी वॉर करने को तैयार नहीं थे इस पूरे मामले में जहां पर उनको कोई कंसर्न ना हो। तो इसलिए दो अलग अलग ग्रुप्स बन गए थे। तो लेबनीज आर्मी भी काफ़ी वहां पर कमज़ोर पड़ गई और इसीलिए हिजबुल्लाह जो है वो स्ट्रांग होते चला गया लेबनान के अंदर में। जो आज आप इतना बड़ा नाम हिजबुल्लाह देखते हो वो नाइनटीन सिक्सटी टाइम, सिक्सटी फाइव के टाइम पर इतना बड़ा नाम नहीं हुआ करता था, वो एक छोटा सा मिलिशिया था हिजबुल्लाह, तो नाम भी नहीं पड़ा था उसका उस टाइम पर। और इन सारे इश्यूज़ के बाद 1967 में अरब के अंदर में वॉर हो जाता है, जहां पर मेजर जितनी भी ये प्लेयर्स जिनका मैंने आपको पहले नाम बताया, ये सब फिर से एक बार इसराइल के ऊपर अटैक कर देते हैं। और इस पूरे 1967 के अटैक में जो है, जिसको सिक्स डे वॉर कहते हैं, छः दिन के अंदर में इसराइल ने एक बार फिर से अरब स्टेट्स को हरा दिया मिडिल ईस्ट में। अब 1967 के इस हार के बाद फतेह पार्टी का जो पूरा प्रोमिनेंस था वो काफ़ी कम हो गया लेबनान के अंदर में। और एक और घटना हुई 1967 के इस हार के बाद कि अरब स्टेट्स में जो रेलेवेंस थी इजिप्ट की वो अब कम होती जा रही थी।
और उसके बाद क्या होता है कि 1967 के बाद यासिर अराफात जो है वो एक बहुत बड़े लीडर बन करके आते हैं पूरी दुनिया के सामने में। और उसी यासिर अराफात जो है वो पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन पीएलओ, जो आज भी आ, मतलब जो फतेह पार्टी है, जो हमास है, ये सब एक टाइम पर पीएलओ के हिस्सा हुआ करते थे। और इस पीएलओ के अंदर में कम से कम 40-50 पार्टियां इसके अम्ब्रेला के अंडर में काम कर रही थी और इसी पीएलओ की कमान संभालते हैं यासिर अराफात। और वो समझ जाते हैं कि इस तरीके से आप वॉर नहीं लड़ सकते हो डायरेक्टली इसराइल के साथ, बिकॉज इसराइल के पास काफ़ी ताकत है, टेक्नोलॉजिकली भी काफ़ी साउंड है वो लोग, और उनके पास मिलिट्री पावर जो है वो यूएस के थ्रू आ रही है। अगर यूएस सपोर्ट करेगा, क्योंकि यूएस एक उस टाइम पर बहुत बड़ा सुपर पावर हुआ करता था पूरी दुनिया का, आज यूएस की रेलेवेंस कम है लेकिन उस टाइम पर काफ़ी रेलेवेंस हुई हुआ करती थी और यूएस को काउंटर करने के लिए कोई भी कंट्री नहीं थी रशिया के अलावा। तो यूएस का डोमिनेंस बहुत ज़्यादा था पूरे मिडिल ईस्ट के ऊपर में, ये बात यासिर अराफात बहुत अच्छे से समझते थे और इसीलिए उन्होंने डेमोक्रेटिकली इस पूरे मामले को परस्यू करना शुरू किया। हालांकि छोटी छोटी जो मिलिशियाज थी वो सीरिया के अंदर भी काम कर रही थी जो कि पैलेस्टीन के सपोर्ट में थी, वो इराक के अंदर भी काम कर रही थी, वो लेबनान के अंदर तो थी ही, वो और भी देश जो थे जॉर्डन के अंदर में भी थी। तो इन सारे देशों में ये छोटी छोटी मिलिशियाज काम कर रही थी, लेकिन यारा यासिर अराफात जो कि फेस थे इस पूरे पैलेस्टीन मूवमेंट के, वो डेमोक्रेटिकली इस पूरे मामले को परस्यू करना चाह रहे थे। और 67 के बाद उन्होंने पूरी कमान संभाल ली। उसके बाद उन्होंने क्या किया कि लेबनान के अंदर में जो पैलेस्टीनियन रेफ्यूजी कैंप्स थे उनकी कमान लेबनीज आर्मी से एक कायरो अकॉर्ड साइन किया 1967 के बाद ही। और वो कायरो अकॉर्ड्स जैसे ही साइन होते हैं उसके बाद उन सारे लेबनीज जो आर्मी के होल्ड में जो पूरे रेफ्यूजी कैंप्स थे जहाँ पर पैलेस्टीनियंस रहते थे उन सब का होल्ड यासिर अराफात ने पीएलओ के अंडर में ले लिया। और वहीं से फिर बहुत सारे मिलिशियाज के बनने की पूरी जर्नी शुरू होती है, वहीं से हिजबुल्लाह के बनने की भी जर्नी शुरू होती है। जो वो पूरे जो कैंप्स में, रेफ्यूजी कैंप्स में पैलेस्टीनियंस रहते थे उनको मोबिलाइज करके एक पूरा मूवमेंट खड़ा किया यासिर अराफात ने। लेकिन साल 1979 में एक इस पूरे मामले के बाद अभी वो मूवमेंट खड़ा हो रहा था, पूरे पैलेस्टीन को सपोर्ट मिल रहा था, लेकिन साल 1979 में एक और घटना हो जाती है। घटना क्या होती है, कैंप डेविड अकॉर्ड साइन हो जाता है। कैंप डेविड अकॉर्ड में क्या होता है, कैंप डेविड अकॉर्ड में बेसिकली क्या होता है कि जो इजिप्ट के प्रेसिडेंट थे उस टाइम पर, वो मिल करके इसराइल के साथ में एक डील साइन कर लेते हैं, एक अकॉर्ड साइन कर लेते हैं जिसको कैंप डेविड अकॉर्ड्स कहते हैं, और वो इस पूरे पिक्चर से गायब हो जाते हैं। मतलब उन्होंने इसराइल को एक तरीके से रिकॉग्नाइज कर लिया और इस पूरे अरब वॉर में जो इजिप्ट की रेलेवेंस थी उसको एकदम से ख़त्म कर दिया। लेकिन 1979 के इस कैंप डेविड अकॉर्ड के बाद इजिप्ट का रेलेवेंस यहाँ से बिल्कुल खत्म हो जाता। अब 1979 का जो पूरा ईयर था इसमें इजिप्ट का रेलेवेंस खत्म होता है, जो इस्लाम की ताकत माना जाता था जो देश इजिप्ट, और वहीं से रेलेवेंस शुरू होता है ईरान का। अब 1979 के पहले ईरान के अंदर में हमेशा से एक कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी जिसको वेस्ट सपोर्ट करता था या वेस्ट का पपेट कहते थे उस पूरी गवर्नमेंट को। लेकिन 1979 में ईरान के अंदर में होता है एक रिवॉल्यूशन, और इस रिवॉल्यूशन के बाद वहाँ पर लीडर बनते हैं, सुप्रीम लीडर बनते हैं रोहुल्ला खोमेनी। अगर आप इमेज से देखोगे तो रोहुल्ला खोमेनी वहाँ के एक सुप्रीम लीडर बनते हैं ईरान के। और 1979 के बाद रोहुल्ला खोमेनी जब पावर में आते हैं, अपनी पहली स्पीच में उन्होंने क्लियर किया था कि अब ईरान जो है वो पूरे मुस्लिम वर्ल्ड की वॉइस बनेगा और हर जगह पर जहां पर इस्लाम को ज़रूरत होगी ताकत की, जहां पर सपोर्ट की ज़रूरत होगी, ईरान जो है वहां पर इस्लाम की आवाज़ के साथ में खड़ा है। और इसीलिए 1979 में इन्होंने आईआरजीसी का गठन किया पूरी दुनिया में इस्लाम को ताकत देने के लिए, जिसका नाम है इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स। इन्हीं गार्ड कॉर्प्स के कमांडर्स की डेथ ईरान के एम्बेसी में हुई थी। अब यहाँ से इन्होंने आईआरजीसी फॉर्म करके अलग अलग देशों में सपोर्ट करना शुरू किया। सबसे पहले इन्होंने सबसे ज़्यादा सपोर्ट इसमें किया सीरिया का। अब यहाँ पर सीरिया के अंदर में प्रॉब्लम क्या थी? सीरिया के अंदर में छिड़ा हुआ था जबरदस्त सिविल वॉर, और वो सिविल वॉर किसके खिलाफ था? वहाँ पे सीरिया के प्रेसिडेंट थे अशर बशर अल असद। बशर अल असद जो है वो लड़ाई लड़ रहे थे किसके खिलाफ? कुर्द्स के खिलाफ भी लड़ रहे थे, और बहुत सारी मिलिशियाज थी जो कि अपना अपना स्ट्रांग होल्ड चाहती थी सीरिया के अंदर में। देखो ये बहुत डिटेल्ड इशू है सीरिया का जो सिविल वॉर है, और इस पे ऊपर मैं जाऊंगा तो कम से कम बहुत टाइम लग जाएगा, तो अलग से एक वीडियो इसके ऊपर करेंगे सीरियन सिविल वॉर के ऊपर में। अभी समझाने के लिए आप समझ लो कि एक साइड में बशर अल असद है और दूसरे साइड में यूएसए है, और यूएसए किसको सपोर्ट कर रहा है? यूएसए छोटी छोटी मिलिशियाज को सपोर्ट कर रहा है, और वहीं से आईसिस भी खड़ा हुआ था सीरिया के अंदर में। आईसिस की जो पूरी लड़ाई थी वो बशर अल असद के खिलाफ थी, और इसीलिए लोग कहते हैं कि आईसिस को बहुत ज़्यादा सपोर्ट यूएस ने किया है या आईसिस को बनाया है यूएस ने, जितने जियो पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स ये क्लेम करते हैं। एक्चुअल में अगर आप सीरिया का सिविल वॉर देखोगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि किस तरीके से आईसिस ने पूरी लड़ाई लड़ी बशर अल असद के खिलाफ में। तो आईसिस के पास पैसा कहाँ से आया, फंड्स कहाँ से आए, इतना सपोर्ट कैसे हुआ जबकि यूएस वहाँ पर मौजूद था सीरिया के अंदर में, तो आईसिस खड़ा ही कैसे हो पाया एट द फर्स्ट प्लेस? तो वहाँ पर कहा जाता है कि यूएसए ने आईसिस को एक तरीके से खड़ा किया। और दूसरी तरफ बशर अल असद जो वहाँ के प्रेसिडेंट थे उनको सपोर्ट ईरान कर रहा था थ्रू आईआरजीसी, और उनको सपोर्ट रशिया कर रहा था। तो बशर अल असद आज की डेट में वहाँ पर स्ट्रांग होल्ड रखते हैं और वहाँ से आईसिस का तो पूरा ख़त्म ही कर दिया एक तरीके से, दोबारा से रिवाम कर रहा है आईसिस खुद को, लेकिन एक तरीके से पूरा ख़त्म हो चुका है। और जो बाकी मिलिशियाज हैं छोटी छोटी थी वो, जिनको यूएस सपोर्ट कर रहा था, वो भी ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी हैं। तो अभी बशर अल असद का काफ़ी स्ट्रांग होल्ड है सीरिया में। इसीलिए अगर कोई भी वॉर की सिचुएशन आती है जहां पर ईरान डायरेक्टली इन्वॉल्व है, तो क्योंकि ईरान ने सीरिया का हमेशा सपोर्ट किया, इसलिए सीरिया जो है वो पूरी तरीके से ईरान के साइड में जाएगी। तो अभी दो कंट्रीज यानी कि लेबनान और सीरिया दोनों ईरान के साइड में हो गए। थर्ड कंट्रीज में आती है, थर्ड मेजर पार्टनर आता है इसमें इराक। अब अगर इराक की बात करो तो सद्दाम हुसैन इराक के लीडर जब थे, ये मैं बात कर रहा हूँ 1980 से लेकर के 88 तक में, तो 1980 से 88 तक में ईरान और इराक के बीच में बहुत भीषण वॉर हुए थे।
लेकिन वो वॉर जो है वो पानी को लेकर के शुरू हुआ था और धीरे धीरे फिर वो ऑयल वॉर बना था, क्योंकि सद्दाम हुसैन, आपको पता ही है पूरी इशू क्या था कि वो अपनी करेंसी बनाना चाहते थे, वो अपनी मोनोपोली बनाना चाहते थे और इन सबको लेकर के ईरान और इराक में तगड़ा 1980 से 1988 तक में वॉर चला था। और इसके बाद सद्दाम हुसैन के ख़त्म होने के बाद आज की जो इराक की गवर्नमेंट है वो पूरी तरीके से ईरान के साथ अलाइंड है और वो पूरी तरीके से ईरान को सपोर्ट देती है। तो एक तरीके से आज इराक अगर सपोर्ट करने के बाद आए किसी को अगर कॉन्फ्लिक्ट के टाइम पर, तो इराक पूरी तरीके से यहाँ पर ईरान का सपोर्ट करेगा। तो इराक, सीरिया, लेबनान, ये सारी कंट्रीज ईरान के साथ में हैं। अब आती है बात जॉर्डन की। अब देखो जॉर्डन जो है, मैंने आपको बताया था कि 1948 में जब पांच कंट्रीज ने पूरा वॉर छेड़ा था इसराइल के खिलाफ, उनमें से एक जॉर्डन भी था। लेकिन उस 1948 की हार के बाद अब जॉर्डन की जो जनसंख्या है वो दो मेजर हिस्सों में टूटी है। एक बड़ी मात्रा में मुस्लिम पॉपुलेशन है, दूसरी बड़ी मात्रा में क्रिश्चियन पॉपुलेशन है। अभी की जो गवर्नमेंट है जॉर्डन की वो पूरी तरीके से इसराइल के सपोर्ट। 1970 की एक घटना है कि क्या हुआ था कि जॉर्डन में एक मूवमेंट शुरू किया गया था, प्रो पैलेस्टीनियन मूवमेंट, और उस मूवमेंट के खिलाफ वहाँ के जो किंग थे उस समय पर, उन्होंने बहुत बुरी तरीके से उस पूरे मूवमेंट को दबाया था और कई लोगों की उसमें जान चली गई थी। कहते हैं कि 1500 से 2000 लोग उसमें मारे गए थे और जॉर्डन के किंग को उसी समय से ऐसा मान लिया गया था कि ये जो है वो ये इस्लाम के खिलाफ हैं और ये पूरी तरीके से इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं। तो 1970 का ये जो पूरा मामला हुआ था ये सितंबर में हुआ था, इसीलिए उसको ब्लैक सितंबर ऑफ 1970 कहते हैं, जो कि जॉर्डन की एक बहुत बड़ी घटना थी। इसके ऊपर कभी हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो किंग जब से इन्होंने उस पूरे रिवॉल्यूशन को दबाया था 1970 के अंदर में, तभी से जॉर्डन की जो पूरी एलिजियंस है वो माना जाता है कि ये पूरी तरीके से इसराइल के साथ में है। तो ये मेजर कंट्रीज थी और ये उनका सपोर्ट था। अब मिडिल ईस्ट के अंदर में आप सऊदी अरेबिया को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते हो। और दूसरी जो अगली मेजर कंट्री आती है छठवीं, वो है सऊदी अरेबिया। अब अगर हम सऊदी अरेबिया की बात करें, Saudi Arabia is one of those countries जो कि पूरे बिजनेस माइंडेड कंट्रीज हैं। ये कभी इन्होंने अग्रेसर का रोल प्ले नहीं किया सऊदी अरेबिया के, सऊदी अरेबिया ने मिडिल ईस्ट के अंदर में। और इसीलिए सऊदी अरेबिया एकमात्र ऐसी कंट्री है जो कि इस पूरे रीजन में पीस ला सकती है और एक पीस मेकर का काम कर सकती है। तो I hope आपको ये पूरा डायनेमिक्स जो है मिडिल ईस्ट की समझ में आ गई होंगी। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.
मोटा मोटा इन्होंने एक्सप्लेन किए एलाइज और जो राइवल्स हैं ऑफ ईरान एंड इसराइल दोनों के हवाले से। असल में जो ये मामला चल रहा है ये आज का नहीं है, ये बड़ा पुराना है। ये वही वही चीज़ है कि जहाँ पैलेस्टीनियन पहले रहते थे, फिर यहाँ से यहूदी लोग गए, वो पूरी दुनिया में बिखर गए। फिर जब वो लोग वापस आए होलोकॉस्ट के बाद, तो उन्होंने यहाँ जब आए तो फिर लोगों ने तनकीद करना, उतनी देर में यहाँ की डेमोग्राफी चेंज हो चुकी थी, पैलेस्टीनियन यहाँ काफ़ी हद तक आ चुके थे। तो यहाँ से फिर ये मुद्दा बनता है, खड़ा होता है और कहा जाता है कि ये मेन जो लड़ाई है वो मज़हब की और जो रिलीजियस साइट्स हैं उन्हीं की है।
कि जब वो लोग वापस आते हैं तो अब इनकी बहुत इंपॉर्टेंट जगह है यहाँ पे जो पैलेस्टीनियंस हैं उनकी, यानी कि मुस्लिम्स की जो है, और इसी तरह यहूदियों की भी बहुत इंपॉर्टेंट जगह है और वो लोग यहाँ पे रहे भी हैं।
हम्म। हम्म।
तो अब यहाँ पे इस प्रॉब्लम असल में यह है इसराइल का कि जो सोल्यूशन है कि यहाँ रहा कैसे जाए कि दो अलग अलग कम्युनिटीज़ हैं, एक मुस्लिम है, अगर हम रिलीजियसली देखें एक मुस्लिम है, दूसरी जो है ज्यूइश कम्युनिटी है, और अगर हम देखें नेशन वाइज तो एक पैलेस्टीनियन है और दूसरे जो है वो इसराइली है।
हम्म।
तो ये अब रहने नहीं दे रहे कि कहते हैं कि हमने रहना है, दूसरे कहते हैं हमने रहना है, और कुछ ऐसी बातें भी हैं बीच में जिनके सपोर्ट में मैं ख़ुद भी हूँ कि यहाँ टू स्टेट सोल्यूशन होना चाहिए, ना कि ये कहा जाए कि ये सारा पैलेस्टीनियन एरिया है, ना कि ये कहा जाए कि ये सारा जो है वो ज्यूइश एरिया या इसराइली एरिया है, तो इस तरह गलत है।
हम्म।
तो ये बाकी सारा ये जो खेल है, ज़ाहिर है अब हम हमारा बच्चों वाला माइंड है लोगों का, बड़े बड़े लीडर्स बने हुए हैं, लेकिन बात फिर भी वही है कि पुरानी चीज़ों को उठा के सोल्यूशन की तरफ नहीं जाना, प्रॉब्लम कैसे क्रिएट की जा सकती है उस तरफ जाना है। तो ये इन्होंने एलाइज की बात की, जिसमें लेबनान, सीरिया की, इराक़ की और ईरान, चार कंट्रीज़ उन्होंने गिनवाए जो कि ईरान की साइड पे हैं। ईरान तो ज़ाहिर हो अपनी साइड पे ये पहले ही, लेकिन जो बाकी जॉर्डन है वो इसराइल की साइड पे। तो ये खेल तमाशा ये चलता आ रहा है हिस्ट्री में पहले से और ये आगे भी इसी तरह चलता रहेगा। और सऊदी अरब का जो मामला है, सऊदी अरब, यूएई या इस तरह के चार पांच बीच में Middle East country, Middle Eastern countries हैं, ये बड़े आ, कैसे कहना चाहिए कि बड़े समझदार कंट्रीज़ हैं, इनकी जो लीडरशिप है वो बड़ी समझदार है।
हाँ।
इस तरह के मामलात में ज़्यादातर वो लोग गुरेज़ करते हैं, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही पाक हैं ये लोग, ऐसी बात भी नहीं है।
हम्म।
ज़्यादातर इस तरह के मामला से जहाँ फुल स्केल वॉर हो सकती है या जिससे ग्रोथ में प्रॉब्लम आ सकती है, डेवलपमेंट में प्रॉब्लम आ सकती है, ये जो एक दो कंट्री के आपको नाम बताएं, यूएई और जो सऊदी अरेबिया, ये इस तरह के देशों से इस तरह के मामला से ज़रा दूर रहते हैं। अब बाकी कंट्रीज़ का हाल देख लें, सीरिया का देख लें, ईरान का देख लें, इराक़ का देख लें, और इनकी प्रेडिक्शन देख लें, इनकी जो प्रोजेक्शन है आने वाले दस सालों के, बीस सालों के या दो तीन डेकेड में आगे जब देखते हैं, और इसी तरह ये जिन दो कंट्रीज़ के इसके अलावा हमने नाम लिए सऊदी अरब के और यूएई के, इनकी प्रोजेक्शन दो तीन डेकेड आप आगे लगा लें तो इनकी ग्रोथ आपको नज़र आ जाएगी और इनकी नज़र आ जाएगी, जो कि इतने सालों से लड़ाइयों में पड़े हुए हैं और इतने सालों से ये मुस्लिम उम्मा का जो झंडा उठा उठाने की जो इन्होंने एक ज़िम्मेदारी का एक समझा हुआ है कि ये हमने उठानी है, किस कॉस्ट पे, कि लोगों की रोटी की कॉस्ट पे, लोगों की जो ग्रोथ है या इनकी कंट्री में जो हर आदमी, इतनी इनकी आबादी है ईरान की भी, इनके जो लोग हैं इनकी ग्रोथ की कॉस्ट पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब दूसरी जगह सऊदी अरब और यूएई जो है वो इसकी कॉस्ट पे नहीं करना चाहते, वो नहीं चाहते कि हमारे कंट्री के लोग जो है किसी तरह सफ़र करें। बेशक यहाँ पे किंगडम का निज़ाम है या बादशाहत का निज़ाम है सऊदी अरब में, लेकिन उसके बावजूद वो नहीं चाहते कि हमारे लोग सफ़र करें।
हम्म।
अब उनको क्या क्या ज़रूरत है उनको कि हमारा बादशाही निज़ाम है, हमारे बच्चों के बच्चों ने आगे बादशाह बनना है, तो हमें मतलब इस तरह इलेक्शन करवाने हैं या इलेक्शन सॉरी कह रहा हूँ, इस तरह की ग्रोथ करनी है जिससे हमें इलेक्शन के लिए सपोर्ट मिले, या इस तरह की डिसीजन लेना जिससे हमने कल को दोबारा से पार्टी में आना हो।
हम्म।
उनको तो इस तरह की कोई इनसिक्योरिटी है ही नहीं, तो उसके बावजूद वो इस तरह काम करें।
हम्म। बिल्कुल।
तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो मोहम्मद बिन सलमान है या जो यूएई के किंग है, वो किस तरह से सोचते हैं, कितना उनका जो है विजनरी माइंड है और कंपेयर टू ये जो बाकी कंट्रीज़ है ईरान, इराक और सीरिया। मोहम्मद अहमद कुछ इस हवाले से कहना चाहो?
मैं ये कहना चाहूँगा कि जिस तरह ये लोग आपस में लड़ रहे हैं, ये कोई इंसानियत तो नहीं है ना कि ये अगर आ, हम अगर इसको देखें इस तरह के राह जाती <laughs> मौत को गल लेने वाली बात है कि एक चीज़ है उससे उसके बगैर गुजारा हो सकता है। ये सारी जो भी उसने उसकी मदद की, उसने उसकी मदद की, यहाँ से ये हुआ, वहाँ से वो हुआ, ये सारी कहानियाँ हैं। और इस कहानियों से निकल के अगर हम वैसे देख प्रैक्टिकली इसको देखें तो इसमें हर बंदे का नुकसान है। जो कर रहा है उसका भी नुकसान है, जो करवा रहा है उसका भी नुकसान है और जिसके साथ हो रहा है उसका भी नुकसान है। तो इससे बेहतर ये नहीं कि जिस तरह बाकी सऊदी सऊदी अरब या यूएई जैसी मतलब वो भी ममालिक जो हैं काफ़ी हद तक सेव रहते हैं। तो अगर वो सेव रहते हैं तो उनकी पॉलिसीज़ को लेके आया जाए, उनकी सोच को लेके आया जाए। हो सकता है कि चीज़ें चेंज, अगर देखें कोई भी किसी बंदे ने चीज़ चेंज करनी है, अपनी चीज़ अच्छी करनी है, तो वो बेहतर बंदे की तरफ देख कर सकेगा ना। तो बेहतर यही कर रहे हैं ममालिक। बाकी तो ये सारे आपस में जो भी करीबी करीबी हैं सारे लड़ ही रहे हैं। तो फिर उनको तो यही चाहिए कि वो उनके साथ कॉपी करें और उसको पेस्ट करें <laughs> अपने ऊपर।
तो बिल्कुल ये हमारा ओपिनियन था, आप लोगों ने अपना ओपिनियन कमेंट्स में लाजमी बताना है आप लोग क्या सोचते हैं, हमारी बात से एग्री डिसएग्री करते हैं नीचे तर्कों के साथ आप हमें नीचे बता सकते हैं।
बिल्कुल।
ओरिजिनल क्रिएटर को वर्ल्ड अफेयर को अगर आप सपोर्ट एंड सब्सक्राइब करना चाहते हैं, इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इनको कर सकते हैं। मिलेंगे फिर हम आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।
अल्लाह हाफ़िज़।